राधे राधे मित्रों, आँवला नवमी आने वाला है और भगवान विष्णु की पूजन के लिए ये बहुत ही शुभ दिन माना जाता है। दोस्तों, कहते हैं कि इस दिन पूजा पाठ और कुछ कार्य ऐसे हैं जो अगर हम करते हैं तो हमारे जीवन में सुख समृद्धि आती है, माँ लक्ष्मी की कृपा हमें प्राप्त होती है और शांति बनी रहती है। हमें अक्षय नवमी के दिन लाभ प्राप्त करने के लिए इन आठ कामों को जरूर करना चाहिए। तो चलिए देखते हैं कौन से हैं वे आठ काम जिन्हें करने से जीवन में सुख शांति बनी रहती है। पहला काम है आंवले का पूजन करना। दोस्तों, आंवला नवमी के दिन आंवले का पूजन बहुत विशिष्ट होता है। धर्मशास्त्रों के अनुसार कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि को आंवले की उत्पत्ति हुई थी। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी को बहुत ही प्रिय है ये वृक्ष, तो इस दिन इसका पूजन करना चाहिए और इस दिन इसका पूजन करने से त्रिदेव यानी ब्रह्मा, विष्णु और महेश के साथ ही साथ माता लक्ष्मी की भी अपार कृपा प्राप्त होती है। दूसरा कार्य जो हमें करना चाहिए वो है भगवान विष्णु को इस दिन एक आंवला जरूर अर्पित करना चाहिए। इस दिन सुबह और शाम के समय भगवान विष्णु को आंवले का भोग लगाना चाहिए। धार्मिक पुस्तकों में बताया गया है कि आंवले की उत्पत्ति ब्रह्मा जी के आंसुओं से हुई है। दोस्तों, कहा जाता है कि सृष्टि के आरंभ में आने वाले पौधों में से एक पौधा आंवले का है और ये पृथ्वी के पहले फल के स्वरूप में भी पूजा जाता है। भगवान विष्णु सृष्टि के पालन करता है, इसलिए ये वृक्ष उन्हें बहुत प्रिय है। तो आँवला नवमी के दिन भगवान विष्णु को सुबह और शाम के भोग में आंवला जरूर आप रखिए। तीसरा काम जो हमें करना ही चाहिए अक्षय नवमी के दिन वो है वृक्ष के नीचे, आंवले के वृक्ष के नीचे भोजन करना चाहिए। दोस्तों, धार्मिक आस्था ऐसी है कि इस दिन आंवले के वृक्ष के नीचे बैठकर भोजन बनाने और भोजन खाने से अक्षय लाभ और अक्षय स्वास्थ्य की प्राप्ति होती है। भोजन में गिरने वाली आंवले की पत्तियों को भगवान का प्रसाद समझा जाता है। चौथा काम जो हमें करना ही चाहिए वो है इस दिन आप एक आंवला जरूर खाइए। आँवला नवमी पर भगवान की पूजा आंवले के साथ चाहिए और इसी आंवले को प्रसाद के रूप में खाना भी चाहिए। आयुर्वेद के अनुसार आंवला हमारी आंखों और सेहत के लिए बहुत लाभप्रद होता है। वहीं धार्मिकता के आधार पर हम कहें तो ये भगवान श्रीहरि का प्रसाद है। तो आँवला नवमी के दिन एक आंवला आप जरूर खाइए। पांचवा काम जो आँवला नवमी के दिन हमें करना ही चाहिए वो है जरूरतमंदों को दान करें। दोस्तों, आँवला नवमी पर दान का बहुत महत्व होता है। इनफैक्ट किसी भी फेस्टिवल पर दान का बहुत महत्व होता है। इस समय सर्दी शुरू हो रही है, ठंड का मौसम आ रहा है, तो ऐसे में अगर आप जरूरतमंद लोगों को गर्म कपड़े वितरित करते हैं तो बहुत ही शुभ माना जाता है। कहते हैं इस दिन दान करने से मिला हुआ पुण्य अक्षय होता है। वैसे भी ऐसी मान्यता है कि इस दिन जो भी पुण्य कार्य आप करते हैं वो अक्षय होता है और इसीलिए इसे अक्षय नवमी कहा जाता है। तो दोस्तों, इस दिन आप जो भी पुण्य कार्य करेंगे उसका किसी भी परिस्थिति में नाश नहीं होता और प्राणी को पुण्य फल प्राप्त होता है। तो अक्षय नवमी के दिन दान आप जरूर करें।
अगला कार्य है, इस दिन ब्राह्मणों को और किसी भी भूखे व्यक्ति को भोजन कराना बहुत ही शुभ फलदायी होता है, तो ये काम हमें करना ही चाहिए। दोस्तों, इस दिन ब्राह्मणों को भोजन जरूर कराना चाहिए और धार्मिक आस्था ऐसी है कि ऐसा करने से इस जन्म के साथ ही साथ अगले जन्म में भी कभी भी अन्न, धन और संपदा की कमी नहीं होती। अगला कार्य है, भौतिक जीवन अगर आप समुन्नत चाहते हैं तो इस दिन आपको कुछ खास चीजें जैसे सोना, चांदी या कोई भी मूल्यवान रत्न जो आप खरीदने का प्लान कर रहे हो तो इस दिन आपको जरूर खरीदना चाहिए। खासतौर पर अगर कोई प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट आप करना चाहते हैं तो अक्षय नवमी का दिन बहुत ही शुभ माना जाता है। तो इस दिन भौतिक जीवन से जुड़े हुए जो भी आपके अच्छे इन्वेस्टमेंट्स हैं वो आप जरूर करें, बहुत शुभता लेकर आते हैं ये जीवन में। आखिरी काम है, इस दिन कनक धारा स्त्रोत का पाठ जरूर करना चाहिए। दोस्तों, इस दिन कनक धारा स्त्रोत का पाठ करने से मां लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और जीवन में कभी भी संपदा की कमी नहीं होती। इससे जुड़ी हुई एक कथा भी है जिसके अनुसार आदि शंकराचार्य ने इस दिन एक निर्धन ब्राह्मणी के कष्टों को हरने के लिए, उसकी दरिद्रता को दूर करने के लिए मां लक्ष्मी की उपासना कनक धारा स्त्रोत से की थी, जिसके प्रसाद स्वरूप मां ने प्रसन्न होकर के उस वृद्धा को अक्षय संपत्ति प्रदान की। तो इस दिन कनक धारा स्त्रोत का पाठ करना जहां एक ओर जीवन में शुभता लेकर आता है, वहीं दूसरी ओर मां लक्ष्मी की कृपा भी प्राप्त होती है। तो दोस्तों, आंवला नवमी या अक्षय नवमी के दिन ये आठ काम आप जरूर करें जीवन में शुभता और संपदा लाने के लिए। हम आशा करते हैं ये जानकारी आपके लिए उपयोगी होगी। नमो नारायण।